हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Reena Real Life में। तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब लोग अच्छे होंगे और खुश होंगे। तो आज मैं बनाऊंगी karele की एक स्पेशल सी recipe जो कि बहुत ही टेस्टी होने वाली है और karela में कड़वापन को कम करने की हम कोशिश करेंगे। तो यहाँ मैंने उबाल लिया है karela को, बड़े-बड़े टुकड़े में काट कर यहाँ पे karela को नमक डाल के हम थोड़ी देर के लिए उबाल लेंगे, लगभग पाँच से सात मिनट के लिए इसे हम उबालेंगे। और मसाले में हमने लिया है, देखिए मूंगफली लिया है और, लहसुन लिया है, धनिया जीरा लिया है और प्याज हमने काफ़ी सारा लिया है काट के यहाँ पे। और ये देखिए karela हमारा मतलब अभी पक गया है करेल, karela. और उसके बाद हम इसका बीज निकाल लेंगे। ठंडा हो गया है ये, थोड़ी देर मैंने रख दिया था पकने के बाद। और इसका हम बीज निकाल लेंगे इस तरह से। ये देखिए दोनों तरफ से मतलब आर पार दिख रहा है। इस तरह से हम इसके बीज सारे निकाल लेंगे, जितने भी मतलब, आ, karele के बीज हैं इसे खोखला बना देंगे हम इस तरह से। और इस बीज को हम यूज करेंगे मसाले में, ये हम बाद में यूज करेंगे, पहले इसको तैयार करके, करके रखते हैं karele को। और वैसे karela तो कड़वा होता है खाने में, पर हम इसमें काफ़ी कोशिश करेंगे कि karela कड़वा ना लगे और इसका जो कड़वापन है काफ़ी कम हो जाएगा। आप एक बार इस तरह से मेरे तरीके से बनाकर ज़रूर देखिए। और अगर चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ मेरे वीडियोज़ को, और एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो आप लोगों को। तो ये देखिए मैंने सारे karele को इस तरह से इसके बीज निकाल लिए हैं और बीज को मैंने एक कटोरी में जमा कर लिया है इस तरह से। और उसके बाद मैंने यहाँ पे जलाया गैस और गैस के ऊपर रखा है मैंने कढ़ाई। और कढ़ाई जब गर्म हो जाए तो मैंने यहाँ पे डाला थोड़ा सा सरसों का तेल। और सरसों का तेल जब गर्म हो जाए बहुत अच्छी तरह से तो हम इसमें डालेंगे प्याज। तो हमारा तेल अच्छी तरह से गर्म हो गया है और इसमें धुआं सा निकलने, निकलने लगा है। तो इस टाइम पे हम यहाँ पे डाल देंगे प्याज और प्याज को हम बहुत अच्छी तरह से भूनेंगे। हमने यहाँ पे काफ़ी सारा प्याज का यूज किया है। और इस तरह से karele में अगर प्याज डाला जाए तो karele का कड़वापन काफ़ी कम हो जाता है और प्याज की मिठास आ जाती है karele में। तो इस तरह से हम karele को बहुत अच्छी तरह से भूनेंगे जब तक कि इसका कलर गोल्डन ब्राउन सा ना हो जाए तब तक हम इसे भूनेंगे बहुत अच्छी तरह से। और जब प्याज बहुत अच्छी तरह से भून जाए तो हम इसमें जो हमारा मसाला है उसे हमने ग्राइंडर में पीस के रखा है अच्छी तरह से, वो मसाला हम यहाँ पे यूज करेंगे। यहाँ पे मसाला हम डाल देंगे।
उसके बाद हमने यहाँ पे डाला है थोड़ा सा काश्मीरी लाल मिर्च, थोड़ा सा कुटी लाल मिर्च मतलब तीखी वाली। उसके बाद नमक हल्का सा डाला है क्योंकि यहाँ पे हमने पहले भी karela में उबालते समय उसमें डाला था थोड़ा सा नमक। उसके बाद हल्दी डालेंगे हम यहाँ से। और हल्दी डालने के बाद इसे बहुत अच्छी तरह से हम भूनेंगे। जब तक कि मसाले में से तेल ना निकल आए तब तक हम इसे भूनेंगे। और इसे हमें काफ़ी अच्छी तरह से चटपटा सा भून कर तैयार करना है क्योंकि प्याज की वजह से इसमें पानी काफ़ी सारा आ जाता है। इस वजह से इसे बहुत देर तक मतलब लगभग दस मिनट तक हमें भूनना पड़ेगा। धीमी आंच में मतलब धीमे से थोड़ा सा ज़्यादा आंच में, मीडियम से थोड़ा सा ऊपर मतलब फुल हाई में, हाई फ्लेम में हमें इसे नहीं भूनना है, थोड़ा सा कम करके भूनना है ताकि मसाले बहुत अच्छी तरह से पक जाएं और जले भी ना और काफ़ी अच्छा स्वाद आए इसका। तो इस तरह से हमने मसाले को बहुत अच्छी तरह से भून दिया है और मसाला हमारा लगभग अब तैयार हो चुका है। और मसाले को हमने थोड़ी देर के लिए ठंडा किया। उसके बाद हम मसाले में ये जो हमने बीज निकाल के रखा था karela का, वो मिक्स करेंगे। उसके बाद karela में मसाला भरते जाएंगे इस तरह से। देखिए पूरा दबा दबा के बहुत अच्छी तरह से हम इसे मसाले में सॉरी karela में मसाले को बहुत अच्छी तरह से भून डालेंगे और इस तरह से तैयार करेंगे। दोनों तरफ से हम दबा दबा कर मसाला अच्छी तरह से यहाँ पे भर देंगे बीज के साथ। और ये देखिए हमारा रेडी हो गया है karela भर के, मतलब मसाला भर के रेडी हो गया है। उसके बाद हम फिर से कढ़ाई में तेल डालेंगे और तेल जब गर्म हो जाए तो हम यहाँ पे karela को छोड़ देंगे, मतलब karela को हम यहाँ पे भूनेंगे। और हमें इसे बहुत ही धीमी आंच में और काफ़ी देर तक भुनना है, लगभग पाँच मिनट तक हमें इसे भुनना है। और दोनों तरफ से बहुत अच्छी तरह से भुनने के बाद karela हमारा रेडी है खाने के लिए। बिल्कुल बहुत ही टेस्टी, बहुत ही अच्छी और ये चावल के साथ बहुत अच्छे लगते हैं। तो आप भी खाइए, बनाइए अपने घर में, एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। अच्छा लगे तो कमेंट करके ज़रूर बताइए और वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। मिलते हैं किसी नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय। अपना ख्याल रखिएगा और मेरा सपोर्ट बनाए रखिएगा।